हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी लोग। अपन लोग फिर से आ चुके हैं एक नया क्वेश्चन को लेकर। ये Organic का क्वेश्चन है, दिया हुआ एक कंपाउंड जिसका H plus के साथ रिएक्ट करवाना है और नीचे दिए गए हैं ऑप्शन। तो फटाफट से वीडियो को पॉज करिए और क्वेश्चन को ट्राई करिए और जो आंसर आएगा उसे नीचे कमेंट करिए। फिर अपन लोग देखते हैं सॉल्यूशन को। हाँ तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दिया क्या है क्वेश्चन पे H plus, जिसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है उसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, चाहिए इलेक्ट्रॉन देगा कौन, देने वाला है ऑक्सीजन जिसके पास लोन पेयर। तो चलो भाई हाइड्रोजन को अपन लोग दे देते हैं इलेक्ट्रॉन, और इलेक्ट्रॉन देने की वजह से ऑक्सीजन के पास आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज जो कि अनस्टेबल है। अब ऑक्सीजन के पास दो रास्ते हैं, या तो फिर थ्री डिग्री वाले कार्बन से बॉन्ड तोड़ेगा या फिर टू डिग्री वाले कार्बन से बॉन्ड तोड़ के इलेक्ट्रॉन लेगा। तो अपन लोग जानते हैं three degree carbocation is more stable than two degree, इसीलिए थ्री डिग्री वाले बॉन्ड को तोड़ेगा और थ्री डिग्री कार्बोकैटायन यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है ना। अब फिर से इस थ्री डिग्री वाले कार्बोकैटायन के इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है जो कि मिलेगा इस डबल बॉन्ड से। अब डबल बॉन्ड टूटेगा प्लस और माइनस में, अब दो तरीके से ये भी टूट सकता है। तो कैसे टूटेगा, एक तो टू डिग्री वाला या तो थ्री डिग्री वाला। तो फिर से वही कॉन्सेप्ट, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन बनेगा, है ना, और एक को पॉजिटिव चार्ज मिलेगा, एक को नेगेटिव चार्ज मिलेगा। देखते हैं कैसे होता है। अब ये जो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज है मिलकर बॉन्ड बना लेंगे और देखते हैं क्या बनता है। तो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स मेंबर के एक रिंग बनने वाला है, ठीक है। चलो बनाते हैं सिक्स मेंबर का रिंग। ये मैंने बना दिया सिक्स मेंबर का रिंग। तो फर्स्ट पे क्या है, दो ठो मिथाइल ग्रुप है, जोड़ देते हैं। सेकंड पे क्या है, ओ एच ग्रुप है, जोड़ दिया, ठीक है। और सिक्स नंबर पे क्या है, सिक्स नंबर पे देखो एक डंडा और ऊपर से दो डंडा, ठीक है। तो जैसे कंपाउंड है सेम तरीके से जोड़ दिए हैं और उस पर क्या है, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन दे दिए पॉजिटिव चार्ज। देखो पॉजिटिव चार्ज के सामने वाले कार्बन पे जो हाइड्रोजन होगा वो निकलेगा और फिर से डबल बॉन्ड बनाएगा। अब ये हाइड्रोजन निकाले क्यों, क्योंकि देखो रिएक्शन के पहले में हाइड्रोजन दिया गया था, तो हाइड्रोजन प्लस आयन निकालना भी तो है ना, जो लिया वो देना तो पड़ेगा, है कि नहीं। तो देखो क्या कंपाउंड बना, यहाँ डबल बॉन्ड बन गया और इससे क्या आ गया, बी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। अगर कोई भी डाउट हो आपको इस पर तो कमेंट पे ज़रूर पूछना, ओके, मैं सबका आंसर दूंगा, ठीक है। Thank you.